इन खाने की चीजों में भी मौझूद होते हैं हानी कारक रेडियेशन केला वैसे तो हमारी सेहत के लिए लाबकारी है लेकिन अगर कोई व्यक्ति करीब एक करोड केले एक बार में खा ले तो उसमें मौझूद पोटाशिम उसके शरीर को वैसा ही नुकसान पहुचा सकते हैं जैसा की व्यक्ति को परमानू रेडियेशन से पहुचता है सिर्फ केला ही नहीं बलकि प्राकृतिक रूप से मिट्टी में भी रेडियेशन मौझूद होती है मिट्टी में मौझूद यूरेनियम के सडने के बाद उससे उत्पादत होने वाले रेडियेशन चोड़ते हैं जो हवा में खुलते हैं और नुकसान पहुचा सकते हैं वैसे हानिकारक रेडियेशन सिग्रेट में भी मौझूद होते हैं सिगरेट में मौजूद रेडान ग्यास कुछ समय में फेपड़ों में बीमारियां उत्पन कर सकते हैं वैसे क्या आप भी सिगरेट पीते हैं? कमेंट करके हमें जरूर बताईए